कि पाट्टाजएट शॉर्ट तो वेज़र वीडियो के एंड में हम लोग बात करने वाले रॉयल पास के गीववै की सो वीडियो को पूरा एंड तक देखना क्योंकि काफी जदा important और interesting वीडियो होने वाले है तो let's go guys और वीडियो पूरा end तक जरूर देखना तो hello guys और welcome back to the new world और वीडियो के वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं एंडी के character के बारे में जो की season 13 में आने वाला है और साथी साथ में DIY skin की जिसमें हम लोग अपना खुद का skin design करेंगे तो वीडियो काफी important होने वाला है आप सभी के लिए तो वीडियो को पूरा end तक जरूर देखना बात करते हैं भाई यहाँ पे मैं यह वीडियो दोबारा क्यों बना तो इसका सिर्फ यही reason है जो मैंने पिछली leaks वाली वीडियो डाली थी उसमें मैंने आप लोग को end और यह जो skin वाली चीज़े हैं इसके बारे में ज़्यादा detail में मैंने नहीं बताया था जो कि इस वीडियो में मैं आप लोग को बताने वाला हूँ और यह भी बताऊंगा कि भाई आपको end लेना या फिर कारलो उसका reason यह है कि दोनों का price तो same ही है बात करे है जब हम लोग end को buy करते हैं तो हमारे पस क्या क्या चीज़े आ जाती है तो सबसे पहले तो definitely हमारे पस end ही आता है वो नहीं होगा तो फाइदा ही क्या buy करने का Secondly हमारे पास जो चीज आ रही है वो आ रहा है उसका suit ठीक है मतलब जैसे आप लोग इसको buy करते हो आप लोग उसका set मिल जाता है तीसरी चीज है भाई उसकी जो टोपी हमारे पास तो ये भी Andy की cap है उसके बाद last में आप लोग जो चीज मिलती है वो है Andy का mask तो ये चार चीजे मिलते हैं जैसे आप लोग अपना Andy character ले लेते हो उसके बाद हम लोग बात करते हैं Andy के price की तो वो यहाँ पे 1200 UC है और Carlo का भी यही same same price है तो बात करें कि इसको buy करना चाहिए तो मुझे लगता है आपको Andy को buy करना चाहिए उसका reason भी मैं आप लोग को आगे बताने वाला हूँ तो reason यही है कि भाई सबसे पहले तो आपको outfit काफी जादा मिल जाते है Andy के साथ secondly बात करें तो भाई जो emotes हैं आप एंडी के पास है ना वो emote Carlo के पास करता ही है यह नहीं तो इसलिए मेरी choice रहेगे कि आप लोग Andy को लेना और भाई यह वाला set यार इसके साथ काफी तगड़ा लगता है तो यह वाला set मेरे को काफी जादा पसंदा है Andy के लिए तो आप लोग बताना है Carlo लोगे या फिर Andy जरूर से comment कर देना तो देख सकते हो इसका emote काफी तगड़े तगड़े है यह इसका MVP वाला emote है बट यह उतना ज़्यादा खास नहीं है जो मेरा favorite emote है वो मैं अभी आप लोगों को दिखा दूँगा तो देख सकते हो सबसे बहुत तो यह इसका suit है ठीक है जो कि मेरा best suit लगता है मेरे को और यह 4 emote भाई जो आप में से सबी लोग को पसंद आने वाला है तो जरूर comment करके बताना कि भाई Andy के emote साप लोगों कैसे लग रहे है और ऐसे emote यार PUBG ने आस तक किसी भी character को नहीं दे जो कि यार Andy को मिल रहे है सो भाई काफी interesting character यह होने वाला है बात करते हैं DIY skin की जिसमें हम लोग खुद का skin design कर सकते हैं तो इसमें क्या क्या चीज़े हम लोग design कर सकते हैं season 13 में यही leaks हैं जो कि आप लोग देख सकते हो और यह है इसका trailer अब बात कर लेते हैं भाई हम लोग यहां पर royal pass की जिसके लिए आप सब तब से wait कर रहे थे कि वीडियो के end में आप लोग देखोगे royal pass की giveaway सबसे पहले तुम्हें बताइता हूं giveaway का announcement करूँ आप लोग इसका notification सबसे पहले मिल जाए और उसके बाद आपको करना करना है comment करना है अपना pubg का username और id और यह साइच चीज़ है जैसे आप लोग कर दे तो उसके बाद भाई यहां पर आपको टास्क करना पड़ेगा टास्क क्या है कि यार अभी मेरे subscriber है 2500 है ना sorry 2350 subscribers है मेरे तो जैसी यह हो जाएंगे 3000 subscribers मैं आप विनर announce कर दूँगा so I hope यार आप लोग उसका जरूर वेट करोगे जब मैं विनर का announcement करना हा ला हूँ सो भाई आप में से कफी लोग सोच रहोगा कि मैं विनर चूज कैसे करूँगा तो गाफी simple चीज़ है यार जो भी लोगों आपे comment कियो होंगे उसमें से किसी एक बंदे का यहां पर पहले select होगा फिर दूसरे बंदे का select होगा और फिर तीसरे बंदे का select होगा बेकॉस तीन तीन रोयल पास के giveaway हो रहे हैं इसलिए मैंने आप लोगों को target दिया 3000 subscribers का तो कर ले ना यार आप लोगों को कुछ नहीं जाता बस उसे का होता motivation मिलता है और हो सके तो future में और भी अच्छे अच्छे हम लोग गिववे कर पाएंगे यह थी आज की वीडियो आप लोगों को definitely पसंद आयोगी तो do comment और वीडियो कैसा लगा आप लोगो तो मिलता हमारे next वीडियो में तब तक के लिए good bye